नमस्कार जहिंद, बेपेसी मेकर के एक और एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में 30 जून 2024 से संबंधित प्रशनों को आप देखेंगे, जिसमें बिहार राष्ट अंतराष्ट तीनो घटनाओं का संग रहोगा। और हमेसा के तरह तमाम जानकारी हम यहाँ पर आपको विश्तरत तोर पर देने वाले हैं। अगर आप पहली बार इस स्रीज से जुड़े हैं तो आपको बता दूँ, यह स्रीज बिहार के परतोगी परिक्छाओं पर केंद्रित है। डेली बेसिस पर एक समय को निर्धारित करते हुए, इस क्लास को फॉलव कीजिए, नो डाउट यह आपके बिहार की परतोगी परिक्छाओं के लिए वन स्टॉप सल्लूसन होगा। तमाम चीज़े यहाँ से आपकी कबर हो जाएगी। चले सेशन की सुरुवात करते हैं, लेकिन उस से पहले, पीछले वीडियो में हमने आपसे एक प्रश्न पूछा था। यह प्रश्न था कि 10 से 16 जून 2024 तक बिहार में पहली बार आज़ित हुई बिहार विमेंस कबर डिल लिग यानि कि BWKL का खिताब किस टीम ने अपने नाम किया है। तो इसका right answer था, Siwan Titans ने इस प्रत्योगता का जो खिताब है वो अपने नाम किया, जो इस प्रत्योगता का पहला संब्सक्न था। Siwan Titans ने सारन श्ट्राइकर्स को हराकर ये खिताब अपने नाम किया। तो विगल प्रंबर A यहाँ पर इस प्रश्न का right answer था। अब हम चलते हैं आज के इस वीडियो के पहले प्रश्निकियों लेकिन उससे पहले आपको बता दूँ अगर आप सतरवी वीपिस एक्जाम की परिपरेशन में लगे हैं तो online live test series की सुरवात हो रही है एक जुलाई 2024 से इसकी विसिस्ताओं की बारे में यहाँ पर लिखा गया आप इसे बढ़ सकते हैं इसमें अगर हम test की बात करें तो full length test की होगी संख्या 40 और sectional test आपको मिलेंगे 90 प्लस यह सभी updated test होंगे जिसकी सुरवात हो रही है एक जुलाई 2024 से यह पूरा का पूरा schedule आप यहाँ पर देख सकते हैं पहला test एक जुलाई को दूसा तीन जुलाई को और इसी परकार से यहाँ पर ग्रम से आगे लिखा गया है और test की जो timing है यह 9 बज़े से लेकर 11 बज़े सामको होगा यानिकर रात आप सोने से पहले इस टेस्ट को participate करें करेंगे टेस्ट को submit करने के बाद सुएंगे और सुबह उठकर इसका period के साथ अपने तैयारी का एक परकार से मुल्यंकर करेंगे देखेंगे कि कहां आपका ग्रत्वा किस परकार से चीज़े आपको prepare करना चाहिए तो यह टेस्टर स्रीज आपको घर बैठे बेहतरीन तरह के से जो अब तक तैयारी आपके हुई है उसका मुल्यंकर करने में भरपूर योगदान करेंगा अच्छा इस स्रीज के बाद करें तो यह लाइप मोड में होगा लेकिन यहां पर एक बात यह भी है इसकी विसे अगर आप लाइप मोड में इसे इस time period में जोई नहीं करते ह हैं तो बाद में भी इसमें आप participate कर सकते हैं आप जितनी बार चाहें उतनी बार इससे टेस्ट को participate कर सकते हैं यह इसमें कोई बॉन्डेशन नहीं है यह सभी टेस्ट हिंदी भासा में उपलब्ध होंगे और टेस्ट सब्मिट होने इसका पीडिया फाइल जो सॉलूसन वाला होगा आप इसे यहां से डाउनलोड कर पाएंगे हाला कि इससे टेस्ट स्रीज को बहुत सारे लोग अल्रडी जॉइन के व पर जो कूपन कोड है एक उप्सन होगा कूपन कोड डालने का बियम 400 वहां पर आपको डाला है कूपन कोड जब अपलाई हो जाएगा तो 400 रुप्य का यहां पर आपको डिसकाउंट मिलेगा एक नॉमिनल सा चार्ज पर एक नाम मात्रिका चार्ज पर 199 रुप्य में यह त कहां हाल ही में 28 जून 2024 को खेलो इंडिया स्टेट सेंटर ऑफ एक्सिलेंस का उद्गातन किया गया इसका राइट अंसर होगा विकल्प नंबर ए यानि कि इसका उद्गातन अभी हाल ही में पटना में किया गया जो पाटली पुत्रा स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स है वही पर देखें वही सारे जानकारी यहां पर लिखी गई कि पाटली पुत्रा स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स पटना में खेलो इंडिया स्टेट सेंटर ऑफ एक्सिलेंस का उद्गातन किया गया जहां पर बिहार के खिलाडियों को राष्टे और अंतरराष्टे अस्तर पर परस्रिक इस पर बहुत सारे खोशना है हुई है और यह चीज़े आपके लिए इंपोर्टन हो जाती है खासकर कि अगामी एक्जाम के दृष्ट कौन से और खेल और खिलाडियों को लेकर बहुत सारी जानकारी हम आपको दे चुके हैं सभी पर ध्यान रहेगा पीडियाप जो आपक करें तो 28 जून 2024 को इसका उद्गाटन बिहार सरकार के खेल मंत्री सुरेंद्र महता ने एर फिश्टल से गोली छोड़कर किया अच्छा वरतमान में जो बिहार के जो खेल मंत्री है यह है सुरेंद्र महता यह जरूर ध्यान आप लोगों को रखना है जैसे खेल मंत्री हो इसके अच्छी मंत्री हो गया वित्ट मंत्री हो गया यह सभी इंपोर्टन होते हैं चलिए एक बर मैं दोहरा दूं अगर आप लोगों को मालूम नहीं है तो यहां पर यह चीज़े जहां से सुन लिजे देखे खेल मंत्री है वरतमान में सुरेंद्र महता किर्शी मंत्री वो स्वास्थ मंतरी दोनों सन्यूप तौरपे हैं, मंगल पंडे और वित मंतरी हैं, अभी समराट चोधरी जो कि बिहार के उप मुख्य मंतरी भी है, complete जो जानकारी है मंत्री मंडल को लेकर जो 15 मार्च को 15 मार्च को जो 23 को जो इसका विस्तार हुआ है उसको लेकर जानकारी हमने आपको दिया है अच्छा यहाँ पर अगला पॉइंट है कि यहीं पर खेल मंत्री सुरेंद्र महता ने बुन्यादी अस्तर पर खेलाडियों की चमता और योगता को तरासने के लिए रज के हर पंचायत में खेल कलब खोलने का निरने लिया है यह घोषना यहीं पर इनके द्वारा किया गया है यह जरूर ध्यान रखेंगा अप लोग अच्छा बिहार में अगर हम खेल के बात करें या फिर रज के खेल के बात करें तो बिहार के जो रज के खेल है यह है कब अड़ी और वरत्वान में बिहार रज के खेल प्राधिकर है खेल और खिराडियों के संदर्व में चलिए आगे चलते हैं अच्छा यहां पर जो हम अभी बात कर रहे थे बिहार से समंदद खेलों की या फिर खेल की ऐसे में एक अहम जानकारी मैं यहां पर आपको दे दू दरसल अगर हम बात करें खेलो इंडिया इंवर्स्टी गेम्स की तो इसका चौथा संस्क्रन दोचार चौबिस में 19 से लेकर 29 फरवरे तक आज़ित हुआ इसका उदगाटन वा था गौाटी असम में हाला कि यह साथ पुरवतर राज है जो भारते राज हैं साथ पुरवतर वहां पर आज़ित हुआ जिनमें की असम अरणाचल परदेश मेगाले मिजोरम सिक्कीम नागालेंड और त्रिपुरा अच्छा मोस्ट इंपोर्टेंटली यहां पर यह द्याने केंगे इसका जो सु नायन मितला इंवर्श्टी दरवंगा की यहां की महला कवड़ी टीम ने एक ब्राउंज मेडल अपने नाम किया यानि कि इस चौथे संस्क्रण में खेलो इंड़ा इनवर्श्टी गेम्स का बिहार ने केवल एक ब्राउंज मेडल जीता और इसके साथ पदब तालिका में बिहार को एक सब पंद्रवां अस्थान मिला है ये चीज़े यहां पर आपको ध्यान लगड़ा है चुकि बिहार की जो राज के खेल है कवड़ी और कवड़ी महला टीम ने ही इस खेताब को अपने नाम किया अब यहां पर हम चलेंगे अगले प्रश्ट पर अचा उससे प बापू परिक्षा परेशर और बापू टावर ये एक्जेक्ट प्लेस आप ध्यान रखेंगे किस दिथी को हुआ उद्गाटन और किन के द्वारा उद्गाटन क्या गिया इसके अधरित स्टेच्यू अफ सोसल जस्टिस स्वामे नरायन मंदिर जो की युवई अब उधा ये अस्थापित पहला हिंदू मंदिर है नरिंद रोदी द्वारा 14 फरवरी 2024 को इसका उद्गाटन हुआ और इसके अधरित सुदर्सन केवल पूल जोगी द्वार का गुजरात में है 25 फरवरी 2024 को इसका उद्गाटन यहाँ पर किया गया और बिहार को लेकर एक बात ये भी ध्यान रखेंगे कि बिहार के पटना में जो राजदानी पटना है यहाँ पर भारत ही नहीं बलकि एश्या का पहला डॉल्फिन रिसर्च सेंटर खोला गया है इसका उद्गाटन अभी हाली में 4 मार्च 2024 को नितीश कुमार के द्वारा किया गया इसके अतरिकते सेला कि अरणा चल परदेश से समद्धित है इसका भी उद्गाटन नरेंद मोदी द्वारा 9 मार्च 2024 को किया गया यह कुछ हालिया महपून उद्गाटन है जिसको आपको यहां से ध्यानर रखना है चले दूसरे प्रशन पर आचुके हैं दूसरा प्रशन है कि बिहार सरकार ने रज के सरकारी स्कुलों में सिक्षिकों को अपनी हाजली या उपस्तती दर्ज कराने के लिए कौन सा मुबाइल एपलिकेशन लौच किया है इसका राइट आंसर है विकल्प नमबर C यानि की E सिक्षा कोस जो कि सरकारी स्कुल के सिक्षिक इसी माध्यम से अपना उपस्तत दर्ज करेंगे अपनी हाजरी बनाएंगे तो विकल्प नमबर C यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा अब यहाँ पर आपको जानकर देदो कि बिहार सरकार ने हाली में 25 जून 2024 को रज के तकरिबन 78,000 सरकारी इसकलों में पढ़ाने वाले लगबग 55,000,000 सिक्षिकों और परधाना ध्यापगों की हाजरी या फिर उपस्तती दर्ज कराने के लिए इस सिक्षा कोस मुवाइल एप्लिकेशन लाउंच किया है इस एप्लिकेशन का नाम यहाँ से आप लोग ध्यान रखेंगे अच्छा इस एप की मात्यम से दीन में दो बार हाजरी बनानी होगी जो दो टाइम मतलब यह हाजरी बनेगा हाला कि अगले कुछ दिनों तो ऑन-लाइन के साथ-साथ भौतिक रूप से रजिस्टर में या आफ्लाइन तोर पर सिक्षक और परदाना ध्यापप अपनी उपस्तती दर्ज करेंगे लेकिन बाद में इसे पूर्ण रूप से ऑन-लाइ पार के स्कूल की बात हो रहे तो ऐसे में एक जानकारी रिसेंटली आपके बीविसी एक जाम में पूछा गया था मिसंदक्च के बारे में मिसंदक्च के बारे में जो डिटेल इन्फरमेशन हमने आपको बदलाया है वो आप धिहान रखेंगी अच्छा इसके अतरिकत तर रिसेंटली एक घोषना वे थी कि सरकारी इसकलों के बच्चों को परतिक बंगलवार को दूद पीने को दिया जाएगा, लेकिन अब इस जो फैसला वाता जो घोषना वे थी इसे वापस ले लिया गया है, फिलाल अभी ये लागू नहीं होने वाली है, अच्छा यहाँ पर म चले फिलाल इसे इसकीप करते हैं, चलते हैं अगले प्रश्ण पर, अब यहाँ पर अगला तीसरा प्रश्ण है कि किस देश ने दक्षिन अफ्रिका को हराकर 29 जून 2024 को 17 साल बाद ICC T20 क्रिकेट विश्चुकप 2024 का नौवा संस्क्रन का खिताब जीता है, पुरूस यहाँ पर इस प्रश्णी का राइट आंसर हो गया, देखें, ICC T20 विश्चुकप की बात करें, तो कई सारी जानकारी है यहाँ पर ध्यान से सभी को देखेगा, सभी पॉइंट अपने आप में एक प्रश्ण है, पहला प्रश्ण है कि ICC T20 क्रिकेट विश्चुकप 2024 का ज दोनों देशों के पास थे, और यह कब से कब तक आज़ दुआ तो एक से लेकर 29 जून 2024 तक, देखें, इसका फैनल मकाबला 29 जून 2024 को बार बार डूस वेश्टन डीज में खेला गया, जहाँ पर दक्षिन अफरिका को साथ रन से हरा कर दूसरी बार, ICC T20 क्रिकेट विश् भारत की बात कर रहे हैं, और यह इस प्रत्युक्ता का नौवा संस्क्रण है, तो यह ध्याने के, अगले पाइनल मैच में प्लेयर आफ दा मैच का जो खिताब मिला, यह किताब निबलके खिताब होगा, खिताब विराट को मिला, जबकि वहीं पर तेज गेंदबाद ने नाम किया है, लेकिन यहाँ पर आपको यह ध्यान रखना है, कि इससे पहले पहली बार 2007 में, दक्षिन अफरिका के मेजवानी में जो आईसे सी T20 वर्ल्ड का पया जित्वा था, और आपको ध्यान रखने हैं, इसी विस्वकप में, जो 2007 में कहला गया था, यह इसका धान रखेंगे कि ICC T20 विस्वकप की सबसे सफल टीमों की बात करें, तो भारत वेस्टन डीज और इंग्लेंड हैं, जिन्होंने दो दो बार इस खिताब को अपने नाम किया है, आगे हम बतलाएंगे कब गब यह खिताब अपने नाम किया है, अचा भारत को लेकर तो आप जान चुके हैं, एक बार 2007 में और एक बार अभी हाल ही में 2024 में, अचा एक जनकारी अप लोग ध्यान रखेंगे, पीछले वीडियो में हमने बतलाए था कि दक्षिन अफरिका आज तक किसी भी ICC टूनामेंट के फैनल में अब तक नहीं पहुचा था, लेकिन इस बार 2024 में पहुचा, लेकिन ये टूनामेंट अपने नाम नहीं कर सका, और आपको धियान रखना है, इसलिए ये पॉइंट हमने यहां पर लिखा है कि आज तक दक्षिन अफरिका, ICC का किसी भी फॉर्मेट कार्ड, जो मतलब जो खिताब है, वो अपने नाम नहीं कर पाया है, भले ह इस वर्स, पहली बार 2024 में ये फाइनल में पहुचा था, अच्छा, ICC क्रिकेट विस्ट कप को लेकर कई सारी जानकारी है, जो आप यहां पर देख रहे हैं, ये सारी चीज़े हमने कल ही आपको बतलाया है, मुझे नहीं रखता है, अगर आपने कल वाला वीडियो मिस किया तो एके करके सारे पॉइंट को यहां पर पढ़ लिजे, ये अपने आप में एक पुनाव दोरा दो, ये सभी अपने आप में एक प्रश्ण है, आगे भी यहां पर बहुत सारी जानकारी है, इसे जुनामेंट को लेकर आप सभी बातों को दिहान लेगेंगे, चलिए, अब अब यहां पर हमारा अगला चौथा प्रश्ण है कि सन्युक्त रराष्ट संग्याने की युएन कारियाले द्वारा हालिया जारी एक रिपोर्ट के अनशार, विस्स में नसा करने वालों की संग्यां कितनी परतिसद बढ़कर 29.2 करोड पहुँच गई है, ये अभी हाल ही म पर इस प्रश्ण का राइट आंसर हो जाएगा, आपको बता दूँ कि सन्युक्त रराष्ट संग्याने की युएन कारियाले द्वारा 26 जूम 2024 को डरक्स दुरुप्योग और अवैद तसक्री के विरुद अंतरराष्ट दिवस के मौकी पर जारी वर्ल्ड डरग 2029 के उनसर दुनिया भर में नसे करने वालों कि या फिर नसा करने वालों की संख्या में 20% की बढ़ोतवे के साथ यह 29.2 क्रोड पर पहुंच गछी है यहां पर आपको ध्यान रखना है जो नसा करने वाले लोगोंके संख्या है यह 20-35 बढ़ोतरी के साथ 29.2 क्रोड पहुंच गई है अच्छा यहाँ पर एक बात ये भी निकल कर सामने आती है कि परती एक बात से 26 जून को ही ड्रक्स दुरुपयोग और अवैद तसक्री के विरुद अंतररश्टे दिवस मना जाता है और इसी अफसर पर ये रिपोर्ट जारे भी थे येवन कारियाले के तरब से अच्छा इस रिपोर्ट में और भी कई बाते कही गई है जो आप यहाँ पर देख रहे हैं लेकिए इसमें सबसे जादा जो 29.2 koट यहाँ पर हम जो नसां करने वारे लोगों की बात कर रहे हैं जो रिपोर्ट केंटी है तो इसमें सबसे जादा 22.2 koolle लोग भांग सेवन करते इसके बाद अफीम युक्त दवाओं का सेवन करने वारे लोगों की संक्या तक्रीबन 6 क्रोड है इसके और भी कई परकार के नसा हैं जो कि इस समय बिबिन छेत्रों में बिबिन परकार से किया जाते हैं बहुत सारा इसका उधारन है और जो आप लोग सुनते भी होंगे और बिहार में तो खास करके जो गांट है एक मैं तो जानता नहीं क्या होता लेकिन मैं सुना हो बहुत बार एक गाट होता है कुछ, उसको भी पीकर बहुत लोग इस मतलब कर सकते हैं नसा का सवन करते हैं उसके भी माध्यम से आचा कुछ में पहले सनफिक्स नाम का कोई मतलब एक परकार सलोसन होता है वो चिपकाने वाला गौंध होता है उसके भी माध्यम से कैसे करके नसा किया जाता था तो कई विकल्प हैं इसके माध्यम से मतलब नसा किया जाता है तो इसी को लेकर ये डेटा निकलकर अभी हाली में सामने आये थी अच्छा यहाँ पर एक बात आप ये भी ध्यान लगेंगे इस रिपोर्ट की अनुसार कि नसीली दवाओं की उपयोग से समंधित विकारों वाली अठारा में से केवल एक महला को उपचार मिल पाता है जबकि साथ पुरुसों में से एक को उपचार मिल पाता है अचा विकार सब्ध का जो परयोग किया गया है यानि एक पड़र से बीमारी आप बोल सकते हैं जो कि मानसी का और शारेरिक तोर पर होती है जिनमें की जो नसा समंधित जो महला है मतलब छो नासान कहरती है, तो उन में 18 मैं से, आस्तेर इक महला को ही इसका इलाज मिल पाता है, जबकि पुरुसों में, इस काटेगरी में साथ मуса एक पुरुस को अलाज मिल पाता है, यह सारे बाते ध्याने के. अचो कुछ समय पहले हमने जानकारी अब को दिया था सराब को लेकर बिहार में जो सराब बंदी लागू है और रिपोर्ट एक आये थी जिसको लेकर हम चीज़ें आपको बतला रहे थे तो उसमें हमने आपको यह भी बतला था कि बिहार में महलाएं भी कम नहीं है महलाएं भी बिहार में सेवन करती है सराब का यह चीज़ ध्याने के अचा सराब की बात हम यहाँ पर कर रहे हैं बिहार के संदर में कुछ बाते आपको बतला दूँ यह चीज़े रिकॉल हो जाएगी जैसे कि एक बात यहाँ पर यह ध्याने केंगे पहले बिहार में जब भी पूर्ण सराब बंदी की बात हो तो पांच अपरेल दोजार सोलो को लागो भी थी यह तीथी आपको धिहान रखना है जब भी सराब बंदी को लेकर कोई प्रश्न बने तो विकलपों को धिहान से देखेगा और प्रश्न को अच्छी तरीके से पढ़िएगा अगर एक अपरेल हो तो ये आंसिक सराबंदी होगा पूर्ण सराबंदे की बात हो तो पांच अपरेल दोजार सोलो होगा अच्छा ये सारे चीजे संचालित हो रही है बिहार में जो वर्तमार में नवी बार बिहार के मुक्ष मंतरी पद की सपत लिया है नितीस कुमार इनके का सकते हैं निगरानी में इनके संचालन में इनके कारकाल में लेकिन बिहार में सराबंदी की बात करें पहली बार कब भी थी तो मुख्ष मंत्रे थे करपुरी ठाकूर, ये इनका दूसरा कारकाल इस्टातवा था, 1977 में, और तभी ये बिहार में पहली बार सराबंदी लागो भी थी, हालाकि ये लंबे समय तक नहीं चल पाई, दो साल पसचाद है, 1989 में इस कानून को भंग कर दिया गया, तो फिलाल य किया गया है, नेक्स्ट यहां पर पांचवा प्रशन आपके समख्ष है कि हाली में किस सूपरसिद्ध लेकिका को परतिष्टित पेइन पिंटर पुरुषकार 2024 से सम्मानित किये जानी की घोशना हुई है, ये घोशना अभी हाली में भी है, और किन को लेकर हुई है, तो र सम्मानित किये जाने की घोशना भी है, और घोशना के अनुसार उन्हें ये सम्मान जो मिलेगा, ये 10 अक्टवर 2024 को, ये प्रुषकार समारो जो आज़त होगा वहाँ पर इन्हे सम्मानित किया जाएगा, अच्छा पिछले 2021 से हम ये पेन पिंटर प्रुषकार को लेकर जा लोरी ब्लैक मैन को 2020 में हमने आपको जानकार दिया था इंगलेंड के माइकल रोसेन को सम्मानित किया गया था यह चीज़े यहां पर ध्यान रखे और 2024 के लिए चैन किया गया अरुंधतिय रुए का अच्छा यहां पर कुछ जानकारी और भी आपके समक्ष हमने रखा है जै इसे के अनुरूप यहां पर एक पॉइंट हमने आपके समक्ष रखा कि अरुंधतिय रुए को वर्ष 1997 में उनके उपन्यास जोकी बहुत प्रशिक्द हुए थी The God of Small Thing इसके लिए बुकर पुरुषकार से उन्हें सम्मानित किया गया था इसके कवर पेज को आप यहां पर इस तस्विर में देख सकते हैं The God of Small Thing के अच्छा पेज़ पिंटर पुरुषकार की जो अस्थापना वे थी वर्ष 2009 में इंगली स्पेज संसा द्वारा नॉबल साहित पुरुषकार विजेता हेरॉल्ड पिंटर के सम्मान में किया गया था यहां पर ध्यान के इन्हें के स संस्था की अस्थापन की गयी थी अच्छा एक जानकारी और अगर हम बात करें इससे पहले 2014 में यह पुरुषकार भारतिया मूल के ब्रेटिस अमेरिकी पन्यासकार सल्मान रुस्दी को दिया गया था आप यहां पर सल्मान रुस्दी को इस तस्विर में देख रहे हैं अ और कौन सा पुछा गया है तो यहां पर आप देखेंगे यह वाला 2023 वाला जो अंतरराश्टे भुकर पुरुषकार दिया गया जो कि बूलगारिया के हैं इनकी रचना टाइम सेंटर के लिए और इसका अंग्रेजी में अनुवात किया था एंजला रोडेल के द्वारा यह जाने के अच्छा इससे पहले 2022 में जो अंतरराश्टे भुकर पुरुषकार मिला था यह भारत के उत्तर परदिश की हिंदे के लिए जो गितांजिली स्री है इनकी रचना रुष्ट की समाधी के लिए इनका अंग्रेजी में यानिकि इस पुस्तक का या फिर उपन्यास का जो अंग्रेजी में अनवात किया था टॉम अफ सेंड के रूप में ये डेजी रॉक्वेल के द्वारा किया गया था ये 2022 और 23 को लेकर आप चीज़े धिहान रखी लेकिन इसके अतरिक्तर रिसेंटली जो दिया गया है अंतराश्टे भुकर पुरुषकार 2024 तो इसमें धि देख सकते हैं जो पुरी दुनिया में दिया जाने वाला एक महतपूर्ण पुरुषकार में वो कंप्लीट सूची आप यहां पर देख रहे हैं अच्छा वोचिए यहां पर हमने दर्सवा भी दिया है यही परशना पी जामें पूछा गया था यह वाला अच्छा इसके अ वास्तुकार रिकेन यामा मोटो को प्रचिगर आर्फिटेक्चर पुरुषकार 2024 से सम्मानत किया गया एक बात यहां और यह दिहान केंगे जपानी वास्तुकार ने ही इस पुरुषकार को शरवाधिक बार अपने नाम किया है अभी एवल पुरुषकार 2024 को लेकर खोशना अभी थी फ्रांस के मिसल टेल ग्रांट को सम्मानत किया गया यह चीज़े यहां से ध्यान आपको अवश्च रखनी है अब यहां पर अगले प्रशने पर जाने से पहले एक जानकारी आप सबब को दे दूँ हराकी यह बतलाए गया है आप लोगों को याद होगा कि प्रते देंसा फाइदा यहां पर यह है कि अगर आप सिर्स इस्कोर होते हैं लीडर बोट में अगर आप रैंक वन हांसिल करते हैं तो आप यहां पर ममारे तरप से लोगों से नहीं कर पाया थै जड़ूड इसको पार इसको पाले किज़ेगा अगर साड़े आट हुजे के बाद आप जोईन करना चाहेंगे तो इसमें आप जोईन नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसका जो टाइम डूरेशन है वो आट से साड़े आट के बीची है तो जो लोग लिख चुक हैं यहाँ पर बिना किसी सुल्की के इसमें पाटिसिपेट कर सकते हैं चले यहाँ पर अगला च्छाटा प्रस्णा है कि यह निमलिकित में से किस पुर्व बल्लेवाच को हाली में पाकिस्तान महला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच निउक्त किया गया है इनका नाम है महमद वसीम जिनने अभी हाली में निउक्त किया गया है यहाँ पर इस तस्विर में देख वें आप उतादो कि पाकिस्तान के पुर्व बल्लेवाच और पुरुष टीम के मुख्य चैन करता महला क्रिकेट टीम का मुख्य कोच निउक्त किया गया है यह नाम अपलुब ध्याने केगा जो कि वरतमान में जो खास करके पाकिस्तानी राच्टी अपुरुष क्रिकेट टीम है इसके मुख्य चैन करता है अच्छा एक बात यहाँ पर यह ध्याने कि महला क्रिकेट की बात हो रही है इसमें हमने चर्चा किया है तो एक जनकारी आपको बता दूँ कि अंतरश्य क्रिकेट परिसर जो की क्रिकेट की सर्वोच संता है इसे सौट में कहा जाता है आएसीसी आएसीसी ने हाली में गोसना किया था कि जो अगामी महला T20 विस्ट कप है इसका जो आज़न है ये तीन से लेकर 20 अक्टवर 2024 तक बंगलादेश में आज़ित होया यानि कि बंगलादेश में ये T20 विस्ट कप का नवास समस्क्रण आज़ित होना है 2014 के बाद ये दूसरी बार है जब बंगलादेश को इसकी मेजबानी मिली है ये भी यहाँ पर अब ध्यान रखेंगे अच्छा यही चीज़ें अगर हम भारत के संदर्व में बात करें तो भारत पहली और एक मात्र बार 2016 में महला T20 विस्ट कप के मेजबानी किया था अच्छा महला T20 विस्ट कप पहली बार 2009 में खेला गया था सबसे सफल टीम है उस्ट्रेलिया जो की छे बार इस किताब को अपने नाम कर चुकी है एक बार इंगलेंड 2009 में वेशंडिच एक बार 2016 में बाकि अब तक जितने मतलब परत्युक्ता हुए हैं इन दोनों के अतरिकत सरवादिक 6 बार आठ संस्प्रन में से ये उस्ट्रेलिया ने अपने नाम किया है ये चीजे ध्यान आपको रखना है चलिए नेक्स प्रशने की 12-23 जूद 2024 तक कजानर रसिया में एजित ब्रिक्स गेम से 2024 में भारत कितने पदक जीत कर पदक तालिका में कौन से अस्थान पर रहा देखें यहाँ पर दो तरीके का प्रशने सामिल है दोनों अगर आपको याद रहेगा तब ही आप इस प्रशने का राइट आंसर कर पाएंगे भारत ने कितना पदक जीता है और कितने अस्थान पर रहा या फिर कौन से अस्थान पर रहा तो भारत 29 पदक जीत कर पदक तालिका में आठवे अस्थान पर रहा अता विकल्प नमबर डी इस प्रशने का राइट आंसर हो गया सबसे पहरा पॉइंट ये दिहान रखेंगे ब्रिक्स गेम्स 2024 का जो एजन है ये 12 से लेकर 23 जून 2024 तक रस्या कजान में आजित वा है कजान एक जगह है रस्या में यहीं पर ये आजित वा है इस परतियुक्ता में भारत ने 3 स्वर्ण पजट जो की गोल्ड मैडल और 6 सिल्वर और 20 ब्राउंज मैडल सेथ कुल 29 मैडल जीते हैं और पदक तालिका में आठवा स्थान प्राप्त किया है यनि भारत कुल मिला के 3 स्वर्ण सेथ 29 पदकों के साथ 8 में अस्थान पर रहा है अच्छा इसमें अगर हम मेजवान देश रस्या की बात करें तो 266 स्वर्ण पदकों के साथ पदक तालिका में टॉप पर रहा है हलाकि रस्या का जो अवर ओल पदक रहा कुल मिला कि 509 पदक अपने नाम किया है जिनमें कि अगर गोल्ड वैडल की बात किना तो वह है 206 अगरा जो अस्थान मिला दूसरा अस्थान ये बेलारूस को मिला जो कि 247 पदक और उसके बाद करमसा तीसरे इस्थान पर अपने नाम किया और ये करमसा दूसरे तीसरे अस्थान पर यह चाहां पर आप ध्यान अवसरे कि आगे बढ़ते हैं और कुछ जानकारी आपको दे अपने नाम किया था और बिहार को गौर्वान वेत किया था और इनके वारे हमने ये बतला था कि अभी हाल में बिहार सरकार में मतलब जौप में हैं सरकारी नौकरी कर रहे हैं और इन्हें जो नौकरी मिली हैं बिहार सरकार की योजना जो है मैडल लाओ नौकरी बाओ इसी के तहत इन्हें जौप मिली है जो की बिहार के सारन जीले के छपरा के राने वाल है अकासकुमार तो यह चीज़े यहां से ध्यान आप लोग रखेगा नेक्स्ट आठवा प्रशने की नमलिकित में से कहा हाल ही में भारत ऑलम्पिक अनुसंधान और सिक्षा केंदर का उद्गाटन किया गया है कहाँ पर किया गया है तो इसका राइट आंसर होगा गांधी नगर गुजरात में विकल्प नमबर A यहां पर इस प्रशने का राइट आंसर होगा देखे भारत ऑलम्पिक अनुसंधान अवंग सिक्षा के अंदर का उद्गाटन अभी हाले में 23 जून 2024 को राइश्टे रख्षा विश्विद्याले गांधी नेकर गुजरात में किया गया है देखे कितना फायदा होता है अगर परधान मंत्री गुजरात के हैं तो सारा विकास का जो कारी है यह लगभक उसी छेतर में होता वहीं पर होता है मैं इतने दिनों से जीज़े आपको बतलार हूँ पिछले चार सालों से करेंट एफेट्स को हमने एकदम बारेकी से देखा है बारेकी से आपको भी पढ़ाया है और इतनी सारी घोसना ये गुजरात में हुई है इतनी सारी गुजरात में अस्थापित हुई है और होती रहती है बात तो वही है ना यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसे कि गिरी मंतरी गुजरात के परधान मंतरी गुजरात के तो विकास का जो कार ये है वो कुछ बहतर वहाँ पे होता है आज भी विहार उसी तरह है जैसा कि आज से लवक दस साल पहले था कुछ भी परवर्तन उस अधार कर नहीं हुआ है मतलब मैं यहाँ पर जो देख रहा हूँ जो समझ रहा हूँ मैं किसी भी राजनितिक दल का विरोधी नहीं हूँ किसी भी राजनितिक दल का समर्थक नहीं हूँ यह बात मैं यहाँ पर आपको बता दू जो कार करेगा जो मतलब चीजे विकास के पक्ष में करेगी उनका तारिफ होना बनता है और जो नहीं हो पाती है तो लोकतंतर में इसकी आलोशना भी स्वभाविक है ठीक है चलिए यहाँ पर हम अब इसे आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट को देखते हैं देखिए यहाँ पर अगला पॉइंट है कि अंतराश्य ओलम्पिक समिथी द्वारा अलजिकारे कर रूप से मानता प्राप्त भीक औरयनी कि भारते ऑलम्पिक अनसंदान अवंक् सिछ्छा केंद्र एक सेक्षणिक केंद्र के रूप में ऑलम्पिक मुल्यों को बढ़़ा देता है इसमें एक जैनकारी और भी हम नें सामिल क्या कि भारते ओलंपिक संग की मौजुदा अध्यक्ष पीटी उसा है जिने भारत की ट्रेक एंड फिल्ड क्वीन के तौर पर जाना जाता है आप इन्हें यहां पर इस तस्वेर में देख रहे हैं अच्छा भारत की उडनपरी नाम से परसुदिक केरल के पीटी उसा दिसंबर 2022 में भारते ओलंपिक संग की अध्यक्ष है मतलब मतलब दिसंबर 2022 से यह इसके अध्यक्ष है और इसको लेकर जानकारी हमने आपको दिया था दिसंबर 2022 वाला पीडियाप देखेगा वहां पर यह चीज़ आपको मिल जाएगे अच्छा पीजी उसा की जो आत्म कता है जो आटो प्रक शिमान यानिकी विजवल बनाने के लिए उपकरन विकूद किया है तो रैट आंसर होगा IISC बैंगलोरू यानिकी भारते विग्यान संस्थान बैंगलोरू में अभी हाल्यमें यहां के भैंग्यानिकों ने इसे विकूद किया है यह चीज़ यहां पर देख सकते हैं और एक जनकर यहां पर ये भी निकल कराती है कि गैलियम आर्से नाइट का अव्यूग अबरक्त लाइट यानी कि इंफ्रारेट लाइट या फिर इंफ्रारेट एयलेडी को बनाने में किया जाता है और अबरक्ति किर्ण या फिर इंफरारेड वह विद्दू चुंबकिया विकरन है जिसका तरंग धर्दे परत्यक्ष परकास से बड़ा और सुक्ष में तरंग से कम होता है फिलाल ये वाला पॉइंट यहाँ पर मुझे जादा इंपॉर्टन लग रहा है इसी वज़ा से हमने इसमें सामिल किया है ये ध्यान लेगा और ये सम्मधित किस्से है तो भारते विक्यान संस्थान बैंगलोरू से सम्मधित है ठीक है ये यहाँ ध्यान लेगे चले अब यहाँ पर हम चलते हैं अगले एक प्रश्ण में दस्वा प्रश्ण है कि सिक्किम में त्रिसक्ति कोर के सैन इंजिनियरों है सीमा सरक्ष संगठन यानि की बॉर्डर रोड और्गनाजेशन और साथ अस्थान या प्रशासन के सहयोग से डिक्चू संगलांग मार्ग पर किस ब्रीज का निर्मान क्या है ये ध्याने किएगा इसका राइट आंसर होगा बेले ब्रीज अगर आपसे पूछा जाए कि बेले ब्रीज जो भी हाली में खवरों में है किस रज में है तो सिक्किम में यहां पर आप तस्वेश में देखने है अब यहाल ही में इसका उद्गहाटन क्या गया है अच्छा ब्रीज को लेकर पहले भी कई बार हम आपको जानकारे दे चुके हैं जैसे कि अंजीव नदी पर जो बना हुआ है अंजीव ब्रीज, सुदर्सन ब्रीज, चिनाव ब्रीज यहां पर आपको ध्यान रखना है हमने कल भी आपको बतलाए था अच्छा उदघाटन के बात हुए है तो ये उदघाटन रेसेंटली हुए है अभी कुछ पहले हम आपको बतला रहे थे इसे इसकी परते हैं आगए चलते हैं अगले प्रस्ने में प्रस्ने के नवर्स ये ने कहां हाली में 27 जून को भारते लोग और जंजाते कलाब परदर्षणी हुनर शुरू हुई है ये हुनर एक परत यूगता का नाम है ये अभी हाली में कहां पर शुरू भी तो दुबाई में विगल निम्बर सी यहां पर इस प्रस्नी का इस वीडियो को हम यहां पर समाब्त करते हैं और जानकर जो हमने टेस्ट सरीज को लेकर आपको दिया था आप लोग जोईन इसे जरूर कर लिजे, जोईन करते से में आपको धिहान रखना एक कूपन कोड आपको अपलाई करना है BM400, जिसका यहाँ पर 400 रुपिये का आपको डिसकाउंट मिल जाएगा, तो असानी साब इसे जोईन कर पाएंगे, चलिए आज के इस वीडियो के प्र में जाएए हमें बताएए इसका राइट आंसर क्या होगा, हम मिलते हैं आप से एक नेक्ष्ट वीडियो करते के लिए धन्नवाद जाहिएंट